वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाएं हमारे न्यू वीडियो नोटिफिकेशन पाने के लिए।
Hello students, welcome to my channel Gautam की क्लास। तो आज मैं B A फर्स्ट ईयर वालों के लिए लेकर आया हूँ sports and physical education से most important question, जो कि आपके पूरे सिलेबस से छांट कर लिए गए हैं। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपके इस वर्ष एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो वीडियो को कंप्लीट जरूर देखें और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, इससे आपको मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन समय पर मिलती रहेगी। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, एजुकेशन शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई? तो इसकी उत्पत्ति लैटिन भाषा से हुई। तो आपको एग्जाम में एक बात का जरूर ध्यान रखना है, आपके सभी क्वेश्चन जो हो गए वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो गए। यहाँ पर मैं सिर्फ आंसर आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शिक्षा का उद्देश्य पूर्ण विकास है, यह कथन किसका है? यह कथन पेंटर का है। नेक्स्ट है, किसने कहा शिक्षा मानव में पूर्णता की अभिव्यक्ति है? तो यह विवेकानंद ने कहा था। नेक्स्ट है, डिस्कूलिंग सोसाइटी पुस्तक के लेखक कौन है? तो डिस्कूलिंग सोसाइटी पुस्तक के लेखक लीच है। नेक्स्ट है, भारत सरकार द्वारा शारीरिक शिक्षा के लिए राष्ट्रीय योजना कब प्रकाशित हुई? तो इसका सही उत्तर होगा उन्नीस सौ छप्पन में। नेक्स्ट है, हिस्ट्री ऑफ physical education पुस्तक के लेखक कौन है? इसका उत्तर है इराज अहमद खान। नेक्स्ट है, खेल को खेल की भावना से खेलो, यह किसने कहा था? तो यह जवाहरलाल नेहरू ने कहा था। नेक्स्ट है, essentials of nutrition and diet therapy पुस्तक के लेखक कौन है? इसके लेखक विलियम है। नेक्स्ट है, किस महान व्यक्ति ने स्वास्थ्य को पहली पूंजी माना है? तो गांधी जी ने स्वास्थ्य को पहली पूंजी माना है। नेक्स्ट है, डब्ल्यू एच ओ का पूरा नाम क्या है? तो डब्ल्यू एच ओ का पूरा नाम वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है। नेक्स्ट है, डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है? डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय जिनेवा में है। नेक्स्ट है, भारतीय रेड क्रॉस की स्थापना कब हुई थी? इसका सही उत्तर है उन्नीस सौ बीस। नेक्स्ट है, भारतीय रेड क्रॉस का मुख्यालय कहाँ है? इसका उत्तर है नई दिल्ली में। नेक्स्ट है, भारत में शारीरिक शिक्षा का जनक किसे कहा जाता है? इसका सही उत्तर है एच सी बक। नेक्स्ट है, कोशिका की खोज किसने की? तो कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सजीव की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? तो सजीव की सबसे छोटी इकाई कोशिका होती है। नेक्स्ट है, केंद्रक की खोज किसने की? केंद्रक की खोज रॉबर्ट ब्राउन ने की थी।
नेक्स्ट है, कोशिका में पाया जाता है। तो कोशिका में कला, कोशिका द्रव्य और केंद्रक, यहाँ पर यह केंद्र नहीं केंद्रक होगा, तो ये तीनों कोशिका में पाए जाते हैं। आपके एग्जाम में इनमें से कोई भी एक ऑप्शन दे दिया जाएगा, तो आपको इनमें से सही उत्तर पर टिक लगाना होगा। नेक्स्ट है, मानव शरीर में लगभग कितने प्रतिशत पानी होता है? तो इसका सही उत्तर है पैंसठ परसेंट। नेक्स्ट है, डी एन ए पाया जाता है, डी एन ए गुणसूत्र में पाया जाता है। नेक्स्ट है, मानव में कितने गुणसूत्र होते हैं? तो मानव में छियालीस गुणसूत्र होते हैं, इसे हम तेईस जोड़े भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट है, मानव शरीर में कितनी हड्डियां होती है? इसका सही उत्तर है दो सौ छह हड्डियां। नेक्स्ट है, चेहरे में कितनी हड्डियां होती है? तो चेहरे में चौदह हड्डियां होती है। नेक्स्ट है, मानव के कंकाल में कितनी पसलियां होती है? तो मानव के कंकाल में चौबीस पसलियां होती है। नेक्स्ट है, छोटी आंत की लंबाई लगभग कितनी होती है? तो छोटी आंत की लंबाई छह पॉइंट पाँच मीटर होती है। नेक्स्ट है, बड़ी आंत की लंबाई लगभग कितनी होती है? तो बड़ी आंत की लंबाई एक पॉइंट पाँच मीटर होती है। नेक्स्ट है, शरीर की सबसे लंबी मांसपेशी है? तो इसका सही उत्तर है सार्टोरियस। नेक्स्ट है, मानव शरीर में सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? तो इसका उत्तर है फीमर बोन। नेक्स्ट है, मानव में हृदय गति की दर प्रति मिनट लगभग होती है? इसका सही उत्तर है बहत्तर बार। नेक्स्ट है, रक्त दाब को मापने वाला यंत्र कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है स्फेगमोमैनोमीटर। नेक्स्ट है, सामान्य व्यक्ति का रक्तदाब होता है? इसका सही उत्तर है एक सौ बीस बटे एक सौ अस्सी। नेक्स्ट है, मास्टर ग्रंथि कौन सी ग्रंथि कहलाती है? तो मास्टर ग्रंथि पिट्यूटरी ग्रंथि कहलाती है। नेक्स्ट है, सर्वदाता रक्त समूह किसे कहा जाता है? तो ओ समूह को सर्वदाता रक्त समूह कहा जाता है। नेक्स्ट है, आर बी सी का जीवन चक्र होता है। आर बी सी का जीवन चक्र एक सौ बीस दिन होता है। नेक्स्ट है, रक्त समूह की खोज किसने की थी? तो रक्त समूह की खोज कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी। नेक्स्ट है, स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो यह विटामिन सी की कमी से होता है। नेक्स्ट है, बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? बेरी बेरी विटामिन बी की कमी से होता है। नेक्स्ट है, कार्बोहाइड्रेट की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? इसका सही उत्तर है ग्लूकोज।
नेक्स्ट है, प्रोटीन की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? प्रोटीन की सबसे छोटी इकाई एमिनो एसिड होता है। नेक्स्ट है, ऊर्जा मापने की इकाई है, तो ऊर्जा मापने की इकाई कैलोरी है। नेक्स्ट है, विटामिन बी और सी किस में घुलनशील होते हैं? तो ये पानी में घुलनशील होते हैं। नेक्स्ट है, विटामिन सी का दूसरा नाम क्या है? तो विटामिन सी का दूसरा नाम एस्कॉर्बिक एसिड होता है। नेक्स्ट है, किसने कहा है कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है? तो यह अरस्तु ने कहा है। नेक्स्ट है, सरकार ने पोषाहार कार्यक्रम कब प्रारंभ किया था? इसका सही उत्तर है उन्नीस सौ छियासी में। नेक्स्ट है, I S I प्रमाणन चिन्ह कब लागू किया गया था? इसका सही उत्तर है उन्नीस सौ पचपन में। नेक्स्ट है, कुपोषण के कारण होने वाला रोग है, तो इसका सही उत्तर है क्वाशियोरकर तथा मेरेस्मस। नेक्स्ट है, अनुवांशिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो इसका सर्वप्रथम प्रयोग डब्ल्यू बेटसन ने किया था। नेक्स्ट है, सजीव की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? इसका सही उत्तर है कोशिका। नेक्स्ट है, अनुवांशिकता के जनक कौन है? इसका सही उत्तर है ग्रेगर जॉन मेंडल, ये ऑस्ट्रिया के रहने वाले थे। नेक्स्ट है, अनुवांशिकता के वाहक कौन है? तो इसका सही उत्तर है जीन्स। नेक्स्ट है, भारत में पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम कब लागू किया गया था? इसका सही उत्तर है उन्नीस सौ पिचासी ईस्वी। नेक्स्ट है, हेरेडिटी जीनियस पुस्तक के लेखक कौन है? इसका सही उत्तर है गाल्टन। नेक्स्ट है, वायु में ऑक्सीजन की प्रतिशतता कितनी होती है? तो वायु में ऑक्सीजन की प्रतिशतता इक्कीस परसेंट होती है। नेक्स्ट है, एक्स वाई प्रकार के गुणों का परिणाम क्या होगा? तो एक्स प्लस वाई गुण सूत्रों का परिणाम लड़का होगा। नेक्स्ट है, एक्स प्लस एक्स प्रकार के गुण सूत्रों का परिणाम क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा लड़की। नेक्स्ट है, साइक शब्द का क्या अर्थ है? साइक शब्द का अर्थ आत्मा होती है। नेक्स्ट, मनोविज्ञान को किसका विज्ञान कहा गया है? तो मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान कहा गया है। नेक्स्ट है, मनोविज्ञान के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? इसका सही उत्तर है व्यवहार का। नेक्स्ट है, किसने मनोविज्ञान को आत्मा से संबंधित ज्ञान माना है? तो यह अरस्तु ने माना है। नेक्स्ट है, साइकोलॉजी पुस्तक के लेखक कौन है? इसका सही उत्तर होगा मन। नेक्स्ट है, मनोविज्ञान की कितनी शाखाएं हैं? मनोविज्ञान की दस शाखाएं होती है। नेक्स्ट है, खेल के मनोरंजन सिद्धांत के प्रतिपादक है, तो इसके प्रतिपादक पैट्रिक है। नेक्स्ट है, खेल मनोविज्ञान के जनक कौन है? तो इसका सही उत्तर है कोलमैन ग्रिफिथ। नेक्स्ट है, किसने कहा खेल को खेल की भावना से खेलो? यह गांधी जी ने कहा था। नेक्स्ट है, परसोना शब्द का क्या अर्थ है? परसोना शब्द का अर्थ होता है मुखौटा। नेक्स्ट है, व्यक्तित्व के आयाम है, तो व्यक्तित्व के आयाम शारीरिक, सामाजिक और मानसिक तीनों ही होते हैं।
नेक्स्ट है, खेल प्रदर्शन निर्भर है, तो खेल प्रदर्शन अभ्यास पर निर्भर होता है। नेक्स्ट है, कौन से व्यायाम संगीत के साथ किए जाते हैं? तो एरोबिक व्यायाम संगीत के साथ किए जाते हैं। नेक्स्ट है, ओलंपिक खेलों में मसाल का प्रयोग सर्वप्रथम कब किया गया? तो मसाल का प्रयोग उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में किया गया था। नेक्स्ट है, खेलों का सर्वाधिक विकास सर्वप्रथम किस देश में हुआ? या यह इस प्रकार से पूछा जा सकता है, खेलों का स्वर्ण युग किसे कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा यूनान। नेक्स्ट है, और तेज और ऊंचा और बलशाली किसका आदर्श वाक्य है? तो यह ओलंपिक खेल का आदर्श वाक्य है। नेक्स्ट है, ओलंपिक का आदर्श वाक्य सिटियस का क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ होता है अधिक तेज। नेक्स्ट है, दो हज़ार दस के राष्ट्रमंडल खेल कहाँ आयोजित किए गए थे? इसका सही उत्तर है नई दिल्ली में। नेक्स्ट है, ओलंपिक खेल आयोजित किए जाते हैं। इसका सही उत्तर है हर चार वर्ष बाद। नेक्स्ट है, ओलंपिक झंडे के छल्ले दर्शाते हैं, तो यह महाद्वीप को दर्शाते हैं। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ है? इसका सही उत्तर है स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट है, बत्तीसवें दो हज़ार बीस के ओलंपिक खेल कहाँ आयोजित हुए थे? यह टोक्यो जापान में आयोजित हुए थे। नेक्स्ट, टोक्यो ओलंपिक खेल में भारत में कुल कितने पदक जीते थे? तो टोक्यो ओलंपिक खेल में भारत ने सात पदक जीते थे। नेक्स्ट है, टोक्यो ओलंपिक खेल में किस भारतीय खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता था? इसका सही उत्तर है नीरज चोपड़ा, जिन्होंने जेवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीता था। नेक्स्ट है, ओलंपिक ध्वज में छल्लों का रंग किस क्रम में है? तो ओलंपिक ध्वज में छल्लों का क्रम इस प्रकार से होता है, नीला, पीला, काला, हरा, लाल, जिनका अर्थ होता है यूरोप, एशिया, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका। नेक्स्ट है, प्रथम एशियाई खेल कब आयोजित किए गए थे? तो ये उन्नीस सौ इक्यावन में आयोजित किए गए थे। नेक्स्ट है, एशियाई खेल दो हज़ार अठारह कहाँ हुए? तो ये इंडोनेशिया में हुए थे। नेक्स्ट है, हमेशा आगे की ओर किस खेल प्रतिस्पर्धा का आदर्श वाक्य है? तो यह एशियाई खेल का आदर्श वाक्य है। नेक्स्ट है, एंटीना शब्द का प्रयोग होता है, यह वॉलीबॉल में प्रयुक्त होता है। नेक्स्ट है, यॉर्कर शब्दावली किससे संबंधित है? यह क्रिकेट से संबंधित है।
नेक्स्ट है, टाइगर वुड्स जुड़े हैं। टाइगर वुड्स गोल्फ से जुड़े हैं। नेक्स्ट है, सुशील कुमार किस खेल से संबंधित हैं? सुशील कुमार कुश्ती से संबंधित है। नेक्स्ट है, दीपा कर्माकर किस खेल से संबंधित है? तो दीपा कर्माकर एथलेटिक्स से संबंधित है। नेक्स्ट है, उन्नीसवें एशियाई खेल दो हज़ार बाईस कहाँ पर आयोजित किए जाएंगे? तो उन्नीसवें दो हज़ार बाईस में जो एशियाई खेल है वह हांगझोउ चीन में आयोजित किए जाएंगे। नेक्स्ट है, राष्ट्रमंडल खेलों का प्रारंभ कब और कहाँ हुआ? तो राष्ट्रमंडल खेलों का प्रारंभ उन्नीस सौ तीस ईस्वी में हैमिल्टन में प्रारंभ हुए थे। नेक्स्ट है, बत्तीसवें राष्ट्रमंडल खेल दो हज़ार बाईस कहाँ पर आयोजित किए जाएंगे? यह बर्मिंघम इंग्लैंड में आयोजित किए जाएंगे। नेक्स्ट है, इक्कीसवें राष्ट्रमंडल खेल दो हज़ार अठारह का आयोजन कहाँ किया गया था? तो इनका आयोजन ऑस्ट्रेलिया में किया गया था। नेक्स्ट है, डूरंड कप संबंधित है। डूरंड कप फुटबॉल से संबंधित है। नेक्स्ट है, सौरभ चौधरी किस खेल से संबंधित है? सौरभ चौधरी निशानेबाजी से संबंधित है। नेक्स्ट है, संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो संतोष ट्रॉफी फुटबॉल से संबंधित है। नेक्स्ट है, भारत में प्रथम बार विश्व कप प्रतियोगिता कब जीती थी? तो भारत ने प्रथम बार विश्व कप प्रतियोगिता उन्नीस सौ तिरासी में जीती थी। नेक्स्ट है, आगा खां कप किससे संबंधित है? यह हॉकी से संबंधित है। नेक्स्ट है, उबेर कप संबंधित है। उबेर कप बैडमिंटन महिला से संबंधित है। नेक्स्ट है, अर्जुन पुरस्कार संबंधित है। तो अर्जुन पुरस्कार खेलकूद से संबंधित है। नेक्स्ट है, द्रोणाचार्य पुरस्कार किसको दिया जाता है? द्रोणाचार्य पुरस्कार विशिष्ट खेलकूद प्रशिक्षक को दिया जाता है। नेक्स्ट एक ईडन गार्डन स्टेडियम स्थित है, तो यह कोलकाता में स्थित है। नेक्स्ट है, खो खो शब्द का अर्थ है। खो खो शब्द का अर्थ होता है जाओ और पकड़ो। नेक्स्ट है, मेरी कॉम संबंध रखती है, तो मेरी कॉम मुक्केबाजी से संबंधित है। नेक्स्ट है, शीतकालीन ओलंपिक कब प्रारंभ हुआ? शीतकालीन ओलंपिक उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में आरंभ हुआ था। नेक्स्ट है, भारत में खो खो कहाँ का लोकप्रिय खेल है? तो यह महाराष्ट्र का लोकप्रिय खेल है। नेक्स्ट है, एक मानक स्विमिंग पूल की लंबाई होती है। एक मानक स्विमिंग पूल की लंबाई पचास मीटर होती है। नेक्स्ट है, स्वास्थ्य ही पूंजी है, यह कथन है, तो यह कथन सत्य है। नेक्स्ट है, ईपोन शब्द संबंधित है, तो ईपोन जूडो से संबंधित है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है, यह उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। नेक्स्ट है, प्राचीन ओलंपिक खेलों की शुरुआत हुई, तो प्राचीन ओलंपिक खेलों की शुरुआत सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व हुई थी।
नेक्स्ट है, वॉलीबॉल का प्राचीन नाम क्या था? यहाँ पर ये वॉलीबॉल नहीं वॉलीबॉल होगा। तो वॉलीबॉल का प्राचीन नाम मिंटोनेट होता है। नेक्स्ट है, मैराथन दौड़ की दूरी कितनी होती है? तो मैराथन दौड़ की दूरी बयालीस पॉइंट एक नौ पाँच किलोमीटर होती है। नेक्स्ट है, वॉलीबॉल की टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो वॉलीबॉल की टीम में बारह खिलाड़ी होते हैं। नेक्स्ट है, कबड्डी की टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? कबड्डी की टीम में सात खिलाड़ी होते हैं। नेक्स्ट है, फ्लाइंग सिख किसे कहा जाता है? तो फ्लाइंग सिख मिल्खा सिंह को कहा जाता है। नेक्स्ट है, आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब हुई? आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत अठारह सौ छियानवे ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट है, लिबरो किस खेल से संबंधित है? तो लिबरो वॉलीबॉल से संबंधित है। नेक्स्ट है, उड़न परी किसे कहा जाता है? तो उड़न परी पी टी उषा को कहा जाता है। नेक्स्ट है, लोना किस खेल से संबंधित है? तो लोना कबड्डी से संबंधित है। नेक्स्ट है, रणजी ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? रणजी ट्रॉफी क्रिकेट से संबंधित है। नेक्स्ट है, क्रिकेट की सबसे बड़े संस्था कौन सी है? तो क्रिकेट की सबसे बड़ी संस्था आई सी सी है। नेक्स्ट है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार रख दिया गया है। नेक्स्ट है, फीफा शब्द किस खेल से संबंधित है? फीफा शब्द फुटबॉल से संबंधित है। नेक्स्ट है, बास्केटबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? इसका सही उत्तर है पाँच खिलाड़ी। नेक्स्ट है, वॉलीबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? वॉलीबॉल में छः खिलाड़ी होते हैं। नेक्स्ट है, दिलीप ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? यह क्रिकेट से संबंधित है। नेक्स्ट है, एक मानक ट्रैक की लंबाई कितनी होती है? तो इसका सही उत्तर है चार सौ मीटर। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण कब गठित किया गया? इसका सही उत्तर है दो हज़ार उन्नीस में। नेक्स्ट है, किसे भारतीय जिम्नेजियम आंदोलन का पितामह माना जाता है? इसका सही उत्तर है समर्थ गुरु रामदास। नेक्स्ट है, भारत में ताराचंद शारीरिक शिक्षा समिति का गठन कब किया गया? इसका सही उत्तर है उन्नीस सौ अड़तालीस में। नेक्स्ट है, अखिल भारतीय खेल परिषद का गठन कब किया गया था? तो इसका गठन उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में किया गया था। नेक्स्ट है, भारतीय खेल प्राधिकरण का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। नेक्स्ट है, पी टी का पूर्ण रूप है। तो पी टी का पूर्ण रूप होता है फिजिकल ट्रेनिंग। नेक्स्ट है, सूर्य नमस्कार में कितनी स्थितियां होती है? इसका सही उत्तर है बारह स्थितियां।
नेक्स्ट है, स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क निवास करता है, यह किसने कहा? तो इसका सही उत्तर है अरस्तु ने। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस इक्कीस जून को मनाया जाता है। नेक्स्ट है, एक स्वस्थ व्यक्ति एक मिनट में कितनी बार सांस लेता है? एक स्वस्थ व्यक्ति एक मिनट में पंद्रह से अठारह बार सांस लेता है। नेक्स्ट है, लेप्रोसी किसके द्वारा होती है? लेप्रोसी बैक्टीरिया द्वारा होती है।
नेक्स्ट है, विटामिन डी की कमी से कौन सी बीमारी होती है? इसका सही उत्तर है रिकेटस। नेक्स्ट है, एड्स की फुल फॉर्म है। तो एड्स की फुल फॉर्म होती है acquired immune deficiency syndrome. Next है, भारतीय ओलंपिक संघ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो इसका सही उत्तर है नरेंद्र बत्रा। नेक्स्ट है, बी सी सी आई के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? इसका सही उत्तर है सौरभ गांगुली। नेक्स्ट है, भारतीय खेल प्राधिकरण के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? इसका सही उत्तर है संदीप प्रधान। नेक्स्ट है, भारतीय ओलंपिक संघ का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका सही उत्तर है स्विट्जरलैंड। तो ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप इन सभी क्वेश्चनों को याद कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।